जय श्री कृष्णा, राधे राधे। दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया से ही होंगे। मैं आज आपको बहुत ही सुंदर और प्यारी चीज़ बनाकर बताऊंगी। इसके लिए सिर्फ आपको दो दिए चाहिए और दिए भी इस तरह के चाहिए जिस तरह के मेरे पास रखे हुए हैं। इसे बनाने के लिए भी आपने इस तरह के दो दिए ले लेने हैं और इनको ऊपर वाली साइड में ब्लैक कलर कर लेना है। आपको अंदर वाली साइड में कलर करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कलर यहाँ पर आपने ब्लैक ही करना है। देखिए, जिस साइड मैं दिए को कलर कर रही हूँ आपने भी उसी साइड में दिए को कलर करना है। आप देख पा रहे होंगे कि ये दिया हार्ट शेप में है। इसी शेप में आपने भी दिए को ले लेना है और फिर अच्छे से इसको कलर कर लेना है। जिस तरह से मैंने एक दिए को कलर किया है उसी तरह से मैं दूसरे दिए को भी कलर कर लूँगी। फ्रेंड्स, आप कभी भी यूज़ किए हुए दिए को बेकार समझ के बिल्कुल ना फेंकें। आप उनसे कई तरह की चीज़ें बनाकर तैयार कर सकते हो और अपने घर को सजा सकते हो। एक टूटे हुए दिए को भी बिल्कुल बेकार समझ के ना फेंकें। तो देखिए, मैंने दोनों दियों को कलर कर लिया है। अब हमने क्या करना है कि इसे थोड़ी देर के लिए सूखने के लिए रख देना है। दिए मिट्टी के हैं तो इन्हें सूखने में थोड़ा भी टाइम नहीं लगेगा, ये एकदम से सूख जाएंगे। अब देखिए, राउंड शेप में काटकर हमने एक कार्टून का पीस ले लेना है और दिए के ऊपर इस तरीके से चिपका देना है और फिर कार्डबोर्ड के ऊपर ग्लू लगाकर हमने दूसरे दिए को इस तरीके से इसके ऊपर चिपका देना है। तो देखिए, कुछ इस तरह से ये बनकर तैयार हो जाएगा। अब हमने क्या करना है कि साइड साइड में ये जो कार्डबोर्ड दिख रहा है इस पे हमने ब्लैक कलर कर देना है ताकि ये बिल्कुल भी ना दिखे और अच्छा लगे। दोस्तों, आप यकीन मानिए, जब ये पूरा बनकर तैयार हो जाएगा तो आपका दिल खुश हो जाएगा और आप इसे बनाए बिना बिल्कुल भी नहीं रह पाओगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर करें और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। फ्रेंड्स, आप कहां कहां और किस जगह से मेरी वीडियो देखते हो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताया करें ताकि मैं भी जान पाऊँ कि मेरी वीडियो कहां कहां और देश के किस किस कोने में देखी जा रही है। अगर हाथों में कलर करते वक्त थोड़ा बहुत कलर लग जाए तो कोई टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि वो आसानी से निकल जाता है। तो देखिए, कलर करने के बाद हमने इसे थोड़ी देर सूखने के लिए रख देना है। अब हमने क्या करना है कि इस तरह की फेविकोल की बोतल का ढक्कन ले लेना है या फिर बॉडी स्प्रे की बोतल का ढक्कन ले लेना है। बॉडी स्प्रे का ढक्कन काला है तो इसलिए मैंने इसे यूज़ में लिया है। बॉडी स्प्रे का ये ढक्कन ब्लैक है इसलिए मुझे इस पर कलर करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप दूसरा ढक्कन यूज़ में ले रहे हैं तो आपने क्या करना है कि उसको पहले ब्लैक कलर कर लेना है और इस तरीके से फिर इसके ऊपर हमने उसको चिपका देना है।
अगर आपके पास ग्लू गन नहीं है तो आपने क्या करना है कि अच्छा से चिपकाने वाला कोई ग्लू ले लेना है जिससे ये अच्छे से चिपक जाए। तो अब तो आपको पता लग ही गया होगा कि हम shivling बनाकर तैयार कर रहे हैं। अब हमने क्या करना है कि वाइट कलर ले लेना है और एक ईयरबड्स। अगर आपके पास इस तरह के दिए हैं तो सिर्फ दो ही दिए चाहिए और ये बहुत ही अच्छी बनेगी इस तरह के दिए से। तो आप कोशिश करें कि आप shivling को इसी तरह के दिए से बनाएं ताकि ये देखने में बहुत ही अच्छी और सुंदर लगे। आपने यहाँ पे इस तरह के निशान बनाने के लिए बड्स का इस्तेमाल करना है क्योंकि ये इससे अच्छे से बन पाएंगे, बिल्कुल भी टेढ़े मेढ़े नहीं होंगे। मैंने यहाँ पर कलर का यूज़ किया है। अगर आपके पास कलर नहीं है तो आपने क्या करना है कि वाइट कलर का पेपर इस तरीके से काट लेना है और फिर फेविकोल से इसके ऊपर चिपका देना है। दोस्तों, मैंने अपने चैनल पर दिए को रीयूज़ करने के और भी वीडियो अपने चैनल में डाले हैं, आप उन्हें जाकर देख सकते हो। तो देखिए इस तरह से हमारी बहुत ही सुंदर सी shivling बनकर तैयार है। अब हमने क्या करना है कि रेड कलर ले लेना है। रेड कलर से हमने तीनों निशानों के बीच एक टीका लगा देना है। देखिए इस तरह से, जिस तरह से मैं लगा रही हूँ। अभी ईयरबड्स को दूसरी साइड से यूज़ करना है क्योंकि पहले हमने उस पर वाइट कलर का यूज़ किया था। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो देखिए इस तरह से बीच में हमने एक टीका लगा देना है। अगर आप shivling को और डेकोरेट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसे ज़्यादा डेकोरेट नहीं किया है क्योंकि ये देखने में ऐसे ही बहुत अच्छी लग रही है। तो अब आप देख सकते हो कि हमारी shivling पूरी तरह से बनकर तैयार हो गई है और ये कितनी ही सुंदर लग रही है। अगर आपके पास इस तरह के दिए पड़े हुए हैं तो आप इस तरह की shivling ज़रूर बनाएं। ये देखिए हमारी छोटी सी और प्यारी सी shivling बनकर तैयार है जो बहुत ही अच्छी लग रही है। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को देखा करें ताकि मैं आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियो लेके आ पाया करूं। अगर आप वीडियो को देखेंगे, कमेंट करेंगे और चैनल को subscribe करेंगे तो इससे मुझे अच्छा लगेगा और फिर होता क्या है कि मुझे हौसला मिलेगा, जिसके कारण मैं आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियो लेके आ पाया करूँगी। क्या आपने पहले कभी इस तरह से दो दियों और एक ढक्कन का कमाल पहले कभी देखा था? इसे देखने के बाद कोई ये जान भी नहीं पाएगा कि आपने इसे खुद अपने हाथों से बनाया है। अगर आप वेस्ट दिए पर और वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बताना, मैं आपके लिए और वीडियो लेके आऊँगी। ये देखिए छोटी सी shivling कितनी ही अच्छी लग रही है। तो इस तरीके से आप भी इसे घर में बड़े आसान तरीके से बना सकते हो। इसे बनाने में ना तो ज़्यादा मेहनत लगी और ना ज़्यादा टाइम लगता है, बस ये थोड़ी ही देर में बनकर तैयार हो जाएगी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर करें और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching.